ऑनलाइन कक्षा में एक बार फिर से स्वागत है। कक्षा नौवीं, विषय सामाजिक विज्ञान, पाठ एक, पालमपुर की कहानी, चैप्टर तीन। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं पालमपुर में कृषि कार्य, जिसमें पालमपुर में खेती स्थिर है और दूसरा, क्या इसी ज़मीन से उत्पादन की अधिकता बढ़ाई जा सकती है। आज है हमारा बिंदु, क्या भूमि ये धारण कर पाएगी? भूमि एक प्राकृतिक संसाधन है, अतः इसका सावधानी पूर्वक उपयोग करने की ज़रूरत है। वैज्ञानिक रिपोर्टों से संकेत मिलता है कि खेती की आधुनिक कृषि विधियों ने प्राकृतिक संसाधन आधार का अति उपयोग किया है। अनेक क्षेत्र हरित क्रांति के कारण उर्वरकों के अधिक प्रयोग से मिट्टी की उर्वरता कम हो गई है। इसके अतिरिक्त नलकूपों से सिंचाई के कारण भूमि जल के लगातार प्रयोग से भौम जल स्तर भी कम हो गया है। मिट्टी की उर्वरता और भौम जल जैसे पर्यावरणीय संसाधन कई वर्षों से बनते हैं। एक बार नष्ट होने के बाद उन्हें पुनर्जीवित करना बहुत कठिन है। कृषि का भावी विकास सुनिश्चित करने के लिए हमें पर्यावरण की देखभाल करना आवश्यक है। रासायनिक उर्वरक ऐसे खनिज देते हैं जो पानी में घुल जाते हैं और पौधों को उपलब्ध हो जाते हैं, लेकिन मिट्टी भी इन्हें लंबे समय तक धारण नहीं कर सकती। वे मिट्टी से निकल करके भौम जल, नदियों और तालाबों को प्रदूषित करते हैं। रासायनिक उर्वरकों मिट्टी में उपस्थित जीवाणुओं और सूक्ष्म अवयवों को नष्ट कर सकते हैं। इसका अर्थ है कि इसके प्रयोग से कुछ समय के बाद मिट्टी पहले की तुलना में कम उपजाऊ रह जाती है। देश में रासायनिक खाद का सबसे अधिक प्रयोग पंजाब में किया जाता है। रासायनिक खाद के लगातार प्रयोग करने से जो मिट्टी की गुणवत्ता है वो भी कम हो जाती है। पंजाब में के किसानों को पहले का उत्पादन स्तर प्राप्त करने के लिए अब उनको अधिक से अधिक मात्रा में रासायनिक उर्वरकों और अन्य आगतों का भी प्रयोग करना पड़ता है, जिसके कारण वहाँ की खेती की लागत भी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है।
दूसरा बिंदु आता है कि पालमपुर के किसानों में भूमि किस प्रकार से वितरित है। तो अभी हम ये जान लिया है कि खेती के लिए भूमि कितनी महत्वपूर्ण है। दुर्भाग्यवश खेती के काम में लगे सभी लोगों के पास खेती के लिए पर्याप्त भूमि भी नहीं है। पालमपुर में साढ़े चार सौ परिवारों में से लगभग एक तिहाई अर्थात डेढ़ सौ परिवारों के पास खेती के लिए भूमि भी नहीं है और जो कि अधिकांशतः दलित है। बाकी जो परिवार है, उन बाकी परिवार 240 है, उनके पास भी भूमि है, लेकिन दो हेक्टेयर से कम क्षेत्रफल वाले छोटे भूमि के टुकड़ों पर खेती करने से किसानों के परिवारों को पर्याप्त आमदनी भी नहीं होती है। 1960 में कृषक गोविंद दास एक किसान है, उसके पास सवा दो हेक्टेयर अधिकतर असिंचित भूमि थी, यानी उसके पास सिंचाई करने योग्य नहीं थी। गोविंद अपने तीन पुत्रों की सहयोग से इस भूमि पर खेती करता था। यद्यपि वे बहुत आराम से नहीं रह रहे थे, क्योंकि सदस्य ज़्यादा थे और उससे उनका सबका इतनी आय नहीं होती थी कि घर का वो गुजारा चला सकते थे। लेकिन परिवार अपनी एक भैंस से होने वाली कुछ अतिरिक्त आय के द्वारा भी अपना गुजारा चला रहे थे। जब गोविंद की मृत्यु हो गई तो कुछ समय के पश्चात उनके पास जो सवा दो हेक्टेयर ज़मीन थी, उस ज़मीन का भी तीनों पुत्रों में बराबर तीन हिस्से हो गए, जिसके कारण अब प्रत्येक पुत्र के पास शून्य दशमलव सात पाँच हेक्टेयर अर्थात पौने एक हेक्टेयर भूमि का टुकड़ा आता था। परंतु अब पहले से उसकी तुलना में ये फ़र्क आ गया कि पहले उस समय गोविंद जी के समय में असिंचित भूमि थी, अब उनकी सिंचाई व्यवस्था हो गई और खेती में भी कुछ आधुनिक विधियाँ आ गई। उदाहरण के तौर हाइब्रिड बीजें, कृषि में विभिन्न मशीनों का उपयोग, सिंचाई के रूप में ऐसे प्रयोगों के कारण उनमें और तरक्की हो गई। लेकिन गोविंद के बेटे अपनी ज़मीन से इतना सुधार होने के बावजूद भी गुजारा नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए उनको ये काम निकालने के लिए वर्ष के कुछ भाग में उन्हें अतिरिक्त कार्य भी ढूंढना पड़ता है। एक चित्र है जिसमें हम इस चित्र के माध्यम से देखते हैं, ये पालमपुर के गाँवों में किसानों के पास ज़मीनों का विभाजन कुछ इस प्रकार से है।
कुछ किसानों के पास बहुत कम ज़मीन है, कईयों के पास बहुत अधिक ज़मीन है, जिसके कारण सभी के पास आय के स्रोत है वो असामान्य हैं। इसलिए इन सबको शेष समय व्यतीत करने के लिए अन्य कोई न कोई कार्य भी ढूंढना पड़ता है। इस चित्र में एक गाँव के चारों ओर बिखरे हुए भूमि के छोटे छोटे टुकड़े भी देखने में मिलते हैं। इन पर छोटे किसान खेती करते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ यदि हम देखें तो गाँव के आधे से ज़्यादा क्षेत्र में काफ़ी बड़े आकार के भी प्लॉट हमको नज़र आते हैं। पालमपुर में मझोले और बड़े किसानों के साठ परिवार है, जो कि दो हेक्टेयर से अधिक भूमि पर खेती करते हैं। कुछ बड़े किसानों के पास दस हेक्टेयर या इससे भी अधिक की ज़मीन है। इसलिए इस क्षेत्र का तुलना करने के लिए हम इस चित्र को देखते हैं, जिसमें एक तरफ़ कृषि क्षेत्र और कृषकों की संख्या है। पहले वाले जो चित्र है, उसमें जो मझोले और बड़े कृषक है, दो हेक्टेयर से अधिक ज़मीन वाले हैं, वो इसमें जो लाल कलर है, वो दिखा रहा है। और दूसरे वाला जो चित्र है, इसमें सीमांत और छोटे किसान जिसके दो हेक्टेयर से कम ज़मीन है, उसमें दिखा रहे हैं। यानी पिचासी प्रतिशत ऐसे किसान हैं जो सीमांत और छोटे कृषक हैं और पचपन दशमलव चार प्रतिशत ऐसे किसान हैं जिसके पास मध्यम और बड़े किसान के रूप में इसको दिखाया गया है। उससे आगे हम देखते हैं तो इस चित्र में कृषि की आधुनिक और पारंपरिक दोनों प्रकार की कृषि कार्य करते हुए इसमें किसानों को दिखाया गया है। तो आज हमने ये दो चैप्टर पढ़े। एक तो पढ़े कि क्या ये जो भूमि है वो जितना कार्य होता है उसको क्या धारण कर पाएगी, बढ़ती हुई रासायनिक खादों का और सिंचाई के कारण जो जल स्तर कम हो रहा है वह। दूसरा, पालमपुर के किसानों में भूमि का वितरण है वो किस प्रकार से हुआ है। अब आते हैं प्रश्नोत्तर। पहला प्रश्न है, रासायनिक उर्वरकों के उपयोग से कौन कौन सी समस्याएँ पैदा होती है। दूसरा प्रश्न, किस कारण से खेती की लागत बढ़ रही है। हमने पंजाब राज्य के रूप में विशेष रूप से देखा था, हिंट के तौर पर बता दें। तीसरा है, छोटे किसानों की प्रमुख जो समस्याएँ हैं वो क्या क्या है। धन्यवाद।